गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम class-6 में लेसन नंबर सिक्स हमारे चारों ओर के परिवर्तन करेंगे, क्योंकि हमने लेसन नंबर पाँच पिछले वीडियो में क्या कर लिया था, कंप्लीट कर लिया था। तो आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर सिक्स, ठीक है बच्चों। कल्पना कीजिए कि यदि आपको अपने चारों ओर किसी वस्तु में परिवर्तन करने की कोई जादुई शक्ति अचानक मिल जाए, क्या ये एक बड़े मज़े की बात नहीं होगी? वह कौन सी वस्तुएं जिन्हें आप बदलना चाहेंगे? वास्तव में हमारे पास कोई जादू शक्ति नहीं है, नहीं है ना? फिर भी हम अपने चारों ओर कुछ वस्तुओं को क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं। शायद बहुत सी वस्तुएं। क्या आप कुछ ऐसी वस्तुओं की सूची बना सकते हैं जिन्हें आप बिना किसी जादू का प्रयोग किए बदल सकते हैं? बताओ भाई, ऐसी वस्तुओं की कोई सूची बना सकते हो जिन्हें आप बिना किसी जादू के बदल सकते हो? हमारे चारों ओर बहुत से परिवर्तन अपने आप होते हैं। खेतों में फसलें समय अनुसार बदलती रहती है, बदलती नहीं बदलती? पत्तियां रंग बदलती है, बदलती है। कभी देखो हरी होती है, पानी नहीं मिलता, सूख के भूरी हो जाती है, फिर झड़ जाती है, होती है नहीं होती? तो पत्तियां भी रंग बदलती है, सूख कर पेड़ों से क्या हो जाती है, गिर जाती है, फूल खिलते हैं, फिर मुरझा जाते हैं। क्या कोई परिवर्तन आपके शरीर में भी होते हैं? आपके नाखून बढ़ते हैं और बाल क्या होते हैं, बढ़ते नहीं बढ़ते? लड़कों के बाल बढ़ते हैं तो वो नाई के पास जाते हैं ना कटाने के लिए, लड़कियां तो बाल बढ़ाती है। और आप बढ़कर, आ, आ, और आप बढ़कर लंबे हो जाते हैं, होता नहीं? अभी अभी देखो आप सिक्स क्लास में हो तो आपकी हाइट क्या छोटी है, जब आप और बड़ी क्लास में जाओगे तो आपकी हाइट क्या हो जाएगी, धीरे धीरे बढ़ रही है ना, ऐसा थोड़ी ना हाइट कम हो रही है। इन सब के बढ़ने के साथ साथ आपका वज़न भी बढ़ जाता है। अभी आप छोटे हो तो बड़े होंगे तो आपका वज़न भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्या आपको पहले भी महसूस हुआ है कि आपके चारों ओर हर समय बहुत से परिवर्तन होते रहे हैं? होते हैं ना, बहुत सारे परिवर्तन होते हैं हमारे चारों ओर। कुछ परिवर्तन तो सम, आ, कुछ परिवर्तन तो साथ साथ समूह में रख, आ, रखे, कुछ परिवर्तन कुछ परिवर्तनों को साथ साथ समूह में रख सकते हैं। हम विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों को समूह में कैसे रख सकते हैं? इसमें यदि कोई समानता मिलेगी तो यह हमारे लिए सहायक होगी। क्या सभी परिवर्तन सदैव उत्क्रमणीय उत्क्रमित किए जा सकते हैं, मतलब वापस दोहराए जा सकते हैं क्या? ऐसा हो सकता है क्या कि भाई जितने भी जो परिवर्तन के वापस दोहराए जा सकते हैं क्या? जैसे ही आटा गूंथ दिया, अब इस आटे को वापस है ना, जैसे है ना हमने सूखा आटा लिया था वैसे इसको बदल सकते हो क्या? ज़रा बताओ मेरे को, वापस कर सकते हो क्या? नहीं, ठीक है ना। एक गुब्बारा लीजिए और उसे फुलाइए, सावधान बरते कि वो फट ना जाए। गुब्बारे का आकार एक अमाप, इसका आकार एवं अमाप क्या हो गया, बदल गया ना। अब देखो पहले गुब्बारा ऐसे पिचकू हुआ था, अब इसको फुलाए तो इसका देखो आकार बड़ा हो गया और इसका अमाप भी बदल गया। अब इसकी अब इसकी हवा निकाल दे, निकल जाने से, अब अब इसकी हवा निकल जाने दे। अब इसको क्या कर दे, हवा के इसको ऐसे ही छोड़ दे, हवा क्या हो जाएगी, निकल जाएगी, ठीक है। तो देखो गुब्बारे के अमाप में परिवर्तन हुआ नहीं हुआ? पहले हमने इसके अंदर डाला और हवा हवा इसके अंदर फूंकी फूंकी तो बताओ ठीक है, फिर उसके बाद हमने इसमें से हवा निकाल दी तो इसका आकार बदला नहीं बदला। तो हम क्या, कुछ तो परिवर्तन क्या होता है, उत्क्रमणीय, मतलब उसको वापस क्या करते हैं, वैसा का वैसा उसको वापस कर सकते हैं। जैसे गुब्बारे गुब्बारे में हवा भरी, हवा भरने के बाद उसको वापस वैसा का वैसा आकार में उसको बदल सकते हैं। होता है ना कुछ परिवर्तन तो क्या होता है उत्क्रमणीय, और कुछ होता है अनुत्क्रमणीय। एक कागज़ का टुकड़ा लिया और फिर इसे छः पॉइंट दस के अनु छः पॉइंट दो के अनुसार मोड़े। इससे हमारे, इससे आपके कागज़ का टुकड़ा खिलौना हवाई जहाज़ में क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो गया। आपको इस हवाई जहाज़ को कुछ समय तक उड़ाने में बहुत मज़ा आएगा। यदि आप थक जाएं तो कागज़ को पुनः सीधा कर दीजिए। अब ये देखो हमने क्या लिया, कागज़ लिया ना, इस कागज़ को है ना ऐसे मोड़ मुड़ा के हमने क्या बना दिए, हवाई जहाज़ बना दिए। बनाते थे ना, अभी बनाते होंगे तुम बचपन में एरोप्लेन। तो इससे क्या, इसको क्या है, या फिर वापस है ना इसको है ना वापस इसको खोलेंगे तो इस वापस सीधा कागज़ बनेगा नहीं बनेगा, बनेगा ना। तो ऐसा है कि भाई ये जो परिवर्तन किया वापस उत्क्रमणित, मतलब वापस वैसा का वैसा हुआ कि नहीं हुआ, हो गया ना। तो ऐसे परिवर्तन क्या कहलाएंगे, उत्क्रमणीय परिवर्तन। क्या कहलाएंगे, उत्क्रमणीय परिवर्तन, ठीक है ना। गूंथे हुए आटे की एक लोई बनाइए, इसे रोटी बेलने की कोशिश कीजिए। शायद आप इसके लिए आ, आप इसके आकार से खुश ना और इस रोटी को दोबारा कोई परिवर्तन में दोबारा दोबारा लोई में परिवर्तित करना चाहेंगे। अब अपने क्रियाकलाप एक, दो और तीन में जो तीन परिवर्तन देखे इसके बारे में सोचिए, उनमें एक जैसा क्या है? क्या यह संभव है कि गुब्बारा अपने पूर्व आकार और माप में वापस आ जाए? क्या कागज़ का माप पहले तथा हवाई जहाज बनने के बाद समान है? बिल्कुल समान है। और गुब्बारा भी क्या आ जाएगा पहले जैसा? क्या गूंथे हुए आटे से पुनः लोई बनाना संभव? अब ये देखो, अब हमने क्या कर दी, रोटी बना ली, मान लो टेढ़ी मेढ़ी बन गई, अब वापस इसको लोई बना के दोबारा बना सकते हो नहीं बना सकते? बना सकते हो ना। तो फिर इस आटे से वापस सूखा आटा नहीं बना सकते, पर इस, इस बेली हुई रोटी से तो वापस है ना लोई बना सकते हैं ना। आपने क्या निष्कर्ष लिया? इन तीनों क्रियाकलापों में ये संभव है कि जिस पदार्थ से यह क्रियाकलाप प्रारंभ किया है उस पदार्थ को वापस पाया जा सकता है? यदि हाँ, तो इसका मतलब है कि जो परिवर्तन इस क्रियाकलापों में हो रहे हैं उन्हें पुनः स्थिति में लाया जा सकता है। आइए इन्हीं क्रियाकलापों को कुछ अलग ढंग से करते हैं। जो ये क्रियाकलाप इनको अलग ढंग से करते हैं। क्रियाकलाप चार, उसी गुब्बारे को लीजिए जिसका क्रियाकलाप एक में उपयोग किया गया है, उसको उसको उसके पूरे माप में फुलाइए और उसके मुख को पतले धागे से कसकर बांधिए। गुब्बारे को उसकी आ, उसकी नुकीली पेंसिल से छेद कीजिए। ओ गुब्बारा क्या हो जाएगा, फट जाएगा, फटेगा नहीं फटेगा? अब क्या कर, अब वही कागज़ का टुकड़ा लीजिए जिसे क्रियाकलाप दो में आपने प्रयोग किया था हवाई जहाज़ बनाने के लिए, ठीक है ना। उसके ऊपर एक हवाई जहाज़ का रेखा चित्र बनाइए और उसे बाहरी रेखा के साथ साथ क्या करिए, काटिए। अब हमने क्या किया, इसके ऊपर क्या बना दिया, कैसा डायग्राम सा बना दिया, बना दिया नहीं बना दिया। अब इस डायग्राम के अनुसार इसको क्या कर देना है, काट देना है। काट दिया हमने। गूंथे हुए आटे की लोई से रोटी बेल कर इसे तवे पर सेकिए। अब हमने क्या कर दी, रोटी बेल ली, रोटी बेल के इसको तवे पर सेक दी। अब तवे पर सेक दी, फूल गई। अब इसको वापस लोई बना सकते हो क्या, जरा बताओ? नहीं बना सकते ना।
यदि आपसे वही तीनों प्रश्न पूछे जाए, उसके उत्तर क्रियाकलाप तीन करने के बाद दिए गए, तो आप इस बार उत्तर, आपके उत्तर क्या होंगे? आप देखते हैं कि जो परिवर्तन क्रियाकलाप चार, ये रहा क्रियाकलाप चार, चार ये रहा जो गुब्बारे वाला था वो, फिर क्रियाकलाप पाँच और क्रियाकलाप छः में हुए हैं, उनको वापस नहीं किया जा सकता। कर सकते हो क्या वापस? नहीं कर सकते ना। आप पेंसिल और रबड़ का उपयोग करते हैं, इसके बार बार उपयोग से इनके आकार और माप में परिवर्तन होता नहीं होता। आप क्या करते हो, पेंसिल और रबड़ का उपयोग करते हो ना, तो पेंसिल क्या होती है, अगर मान लो उसकी जो नोक है वो तीखी नहीं होती, घस जाती है, तो हम लोग क्या करते हैं, उसको छीलते हैं, छीलते हैं तो वो छीलते छीलते छोटी होती नहीं होती। रबड़ है, रबड़ को क्या करते हैं, ऐसे मिटाते मिटाते रगड़ते रगड़ते वो क्या हो जाता है, उसका आकार बदलता नहीं बदलता, बदलता ना, परिवर्तन हो जाता है। क्या इस परिवर्तन को उलट सकते हैं? उलट सकते हैं मतलब वापस वैसा का वैसा कर सकते हैं क्या? आपने कुम्हार को अपने चाक पर काम करते जरूर देखा होगा। कुम्हार होता है ना, कुम्हार जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, वो किस पर काम करता है? चाक पर। जो पहिया होता है ना, उसको क्या बोलते हैं? चाक बोलते हैं। वो मिट्टी के ढेर को बर्तनों में क्या कर देता है? बदल देता है। जो मिट्टी का ढेर होता है ना, उसको किसमें बदल देता है? बर्तनों में। क्या ये परिवर्तन उत्क्रमित किए जा सकता है? अब अब मिट्टी के बर्तन को भट्टी में सेकता है। पहले तो देखो उसको क्या करता है, मिट्टी को किसमें बदलता है? बर्तन में। फिर उस जो बर्तन बनाया उसको क्या करते हैं भाई, वो पका रहे, मतलब ऐसा है कि जल्दी से टूटे नहीं, तो उसको क्या करता है, वो भट्टी में सेकता है। क्या अब इस परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है क्या? जब वो पहले जब उसने बर्तन बनाया था तब तो उसको उत्क्रमित किया, पर भट्टी में सेकने के बाद वापस इसको उत्क्रमित नहीं किया जा सकता। सारणी छः पॉइंट एक में कुछ सामान्य परिवर्तन दिए गए हैं। आपके विचार में इनमें से किस परिवर्तनों को उत्क्रमित किया जा सकता है? हमने देखा कि परिवर्तनों के वर्गीकरण का एक तरीका यह देखा गया कि क्या उन्हें उत्क्रमित किया जा सकता है। कच्चे अंडे से उबला हुआ अंडा, कच्चे हुए अंडे से उबला हुआ अंडा क्या वापस उत्क्रमित किया जा सकता है क्या? बताओ। घोड़े नाल से गाढ़े गोल से इडली, गीले कपड़े से सूखे कपड़े, ऊन के धागे से बुना हुआ स्वेटर बना सकते हैं ना उसके, एक धागे को निकाल दे तो वापस वो ऊन बन जाता है। अनाज से बना हुआ आटा, बना हुआ आटा वापस अनाज बना सकते हैं? नहीं बना सकते। ठंडे दूध से गर्म दूध बना सकते हैं ना, गर्म दूध है, गर्म से ठंडा वापस बन सकता है ना। सीधी डोरी से कुंडलित डोरी, किसी गांठ गूंथ लिया उसको वापस खोल भी तो सकते हैं। कली से फूल नहीं, ये नहीं हो सकता कि भाई कली से वापस फूल बन जाए, नहीं, फूल से वापस कली कभी नहीं बनता। दूध से पनीर, अब वो अब दूध से पनीर बन गया, अब पनीर से दूध बना दोगे क्या? वापस नहीं बनता। गाय के गोबर से बायोगैस, अब जो गाय का गोबर होता है उससे क्या बनते हैं? बायोगैस। अब बायोगैस से वापस गाय का गोबर बन जाएगा क्या? नहीं बनेगा बेटा, है ना। खींचे रबड़ बैंड से सामान्य साइज का रबड़ बैंड, ये तो हो सकता है हम रबड़ बैंड खींचते हैं और उसको वापस छोड़ते हैं तो वैसा का वैसा हो जाता है ना। जमी हुई आइसक्रीम से पिघली हुई आइसक्रीम, तो जमी हुई आइसक्रीम से पिघली हुई आइसक्रीम बना सकते हैं ना। मान लो आइसक्रीम पिघल गई, वापस उसको फ्रिज में रख दे तो हो जाएगा ना। या फिर आइसक्रीम जमी हुई है तो उसको थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पे रखेंगे तो वो क्या हो जाएगी, पिघल जाएगी।
क्या परिवर्तन करने का अन्य तरीका हो सकता है? इन स, इन सभी ने मिट्टी को खोदने और औजार खोदने वाले औजार देखे। हम सभी ने मिट्टी को खोदने वाले औजार देखे होंगे। क्या आपको क्या आपने इन औजारों को देखा है कि लोहे के फलक को कैसे एक लकड़ी के हत्थे पर जड़ दिया जाता है? ये देखो, इन औजारों में लोहे के फलक में एक वलय होता है जिसमें लकड़ी के हत्थे को फंसा दिया जाता है। साधारणतः इस वलय का माप लकड़ी के हत्थे के घेरे से थोड़ा क्या होता है, छोटा होता है। जो लकड़ी होती है ना, जो लकड़ी का माप होता है ना, वो जो ये जो घेरा होता है ना, ये लोहे का फलक वाला, इसका माप से क्या होता है, लकड़ी का छोटा होता है, घोड़े से थोड़ा छोटा होता है। हत्थे को वलय में फंसाने के लिए वलय को क्या करना पड़ता है, गर्म करना पड़ता है, ठीक है ना, जिससे उसका आकार बड़ा हो जाता है, फैल जाता है। अब हत्था आसानी से क्या इसमें जड़ जाता है। वलय ठंडा होता है और सिकुड़ जाता है, जिससे यह हत्थे पर क्या हो जाता है, कस जाता होता नहीं होता। ये देखो, ये थोड़ा सा क्या है, मोटा है साइज़ का, ये क्या थोड़ा सा कम साइज़ का, ठीक है ना। तो इसको क्या करते थे, गर्म कर लेते हैं। गर्म करने के बाद क्या होता है, इसका साइज़ क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। बड़ा हो जाता है तो इसके अंदर हत्थे को आराम से क्या कर सकते हैं, फंसा सकते हैं, फंसा सकते हैं ना। इस प्रकार के परिवर्तन का उपयोग बैलगाड़ी के लकड़ी के पहिए पर लोहे के रिम को कसने के लिए भी किया जाता है, जैसा कि चित्र ये 6.7 में किया गया है। धातु के रिम को लकड़ी के पहिए के घेरे से थोड़ा सा छोटा बनाते हैं। जो धातु का जो रिम होता है ना, वो लकड़ी के पहिए से क्या बनाते हैं, थोड़ा सा छोटा बनाते हैं। गर्म करने पर रिम पहिए पर चढ़ जाता है। गर्म करने पर रिम क्या होता है, पहिए पर चढ़ जाता है। अब ये देखो, ये पहिया है, ये रिम क्या इस लकड़ी के पहिए से क्या छोटा है, छोटा। इसको गर्म करेंगे तो गर्म करेंगे तो है ना, ये आराम से इसके ऊपर चढ़ जाएगा, क्योंकि है तो आकार में छोटा, पर इसको गर्म करेंगे तो ये आराम से इसके ऊपर चढ़ जाएगा, ठीक है ना। अब पहिए के किनारे ऊपर थोड़ा ठंडा पानी डालते हैं। अब इसको चढ़ाते चढ़ाने के बाद क्या करते हैं, ठंडा पानी डालते हैं, जिससे रिम क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है और पहिए के ऊपर कस जाता है, और पहिए के ऊपर हो जाता क्या हो जाता है, कस जाता है। जब हम जल को बर्तन में गर्म करते हैं तो कुछ समय के बाद ये उबलना शुरू हो जाता है। जब कोई जल है तो इसको क्या करते हैं, बर्तन में गर्म करते हैं तो कुछ समय के बाद जल क्या हो जाता है, उबलना शुरू हो जाता है। अगर हम इसे लगातार गर्म करें तो जल की मात्रा बर्तन में घटनी शुरू हो जाती है। देखो, अब जल को क्या करते हैं, बर्तन में गर्म करते हैं तो कुछ समय के बाद ये क्या होता है, उबलना, उबलना मतलब ऐसे बुलबुले से उबलना शुरू हो जाता है। अगर हम इसे लगातार गर्म करते हैं, मतलब लगातार गर्म करते हैं तो जल की मात्रा बर्तन में घटनी शुरू, अब उबल रहेगा तो पानी क्या बाहर निकलने लग जाएगा और जल की मात्रा क्या हो जाएगी, घट जाएगी। पानी बाहर भी निकल और वाष्प, वाष्प के साथ क्या होने लग जाएगा, उड़ने भी लग जाएगा और जल की मात्रा क्या हो जाएगी, इससे कम हो जाएगी। जल वाष्प में परिवर्तित हो रहा है, जल किसमें हो रहा है, वाष्प में, इनका जल के साथ वाष्प बन के क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा। अध्याय पाँच के क्रियाकलाप साथ आपने देखा कि जल वाष्प ठंडा करने पर द्रव जल में क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। हम सभी ने बर्फ़ को पिघलते हुए देखा है, देखा नहीं देखा भाई, बर्फ़ को है ना ऐसे है ना किसी कटोरी के अंदर डाल के आ, कमरे के अंदर रख दो, पिघल जाएगी वो, गर्म करने पर बर्फ़ पिघलती है, ये किसमें बदल जाती है? क्या इस जल को वापस बर्फ़ बदल सकते हैं? बिल्कुल, जल को क्या हम बना, वापस बर्फ़ बना सकते हैं, नहीं बना सकते? बिल्कुल, जल को एक कटोरी के अंदर डाल के फ्रिज के अंदर रख दो, बर्फ़ बन जाएगी ना। आइए कुछ और परिवर्तन देखिए। बूझो ने प्राय देखा कि सड़क बनाने वाले सड़क की मरम्मत करने के लिए एक काले रंग के पदार्थ को गर्म करते। बूझो जानना चाहता है कि काले पदार्थ को गर्म करने पर हुआ परिवर्तन क्या उत्क्रमण। जब सड़क बनाता है ना तो सड़क बनाने के लिए जो जो काले रंग का पदार्थ होता है उसको क्या बोलते हैं? तार बोलते हैं। तार को क्या करते हैं? गर्म करते हैं। बुझो जानना चाहता है कि काले पदार्थ को गर्म करने पर हुआ परिवर्तन क्या उत्क्रमित किया जा सकता है कि जो हमने वो गर्म किया है उसको वापस उत्क्रमित करते वैसे ही तार बनाया जा सकता है क्या? ठीक है ना। अब क्रियाकलाप सात के बारे में देखते हैं। एक छोटी मोमबत्ती लेकर उसकी लंबाई स्केल से मापे। माप ले उसकी लंबाई, एक मोमबत्ती ले ली, उसकी लंबाई को क्या कर ले, स्केल से माप ले। इसे एक उचित स्थान पर लगाकर जलाए। एक इसी से क्या कर ले, एक उचित स्थान पर, उचित मतलब एक सही स्थान पर लगाकर जलाए। कुछ समय तक इसे क्या करने दे, जलने दे। मोमबत्ती को क्या कर दे, बुझा दे तथा पुनः उसकी लंबाई मापे। मोमबत्ती को अब क्या, एक तो हमने निश्चित स्थान पर लगाकर जला दिया, हमने कुछ समय तक इसको जलाया, जलाने के बाद क्या कर दिया, इसको बुझा दिया। बुझाने के बाद अब इसकी लंबाई मापे। क्या मोमबत्ती की लंबाई में परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है? यदि हम उस मोम बर्तन में ले और गर्म करें तो क्या इस परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है? नहीं, बिल्कुल। अगर हम कर लें ना, मोम मोम है जो उसको क्या कर ले, वापस उसको गर्म करके वापस ऐसी कैसी मोमबत्ती बना सकते हैं ना। मोम ऐसा थोड़ी नहीं कि मोम हवा में उड़ गया, नहीं, मोम हवा में नहीं उड़ता, मोम ऐसे पिघल के नीचे गिर रहा है, ठीक है ना, पानी हवा में उड़ता है। क्रियाकलाप सात को धूप बत्ती से दोहराइए। अब तक यह पूरी तरह से जल आ, आ, पूरी तरह से जले प्रतीक्षा करें। धूप बत्ती में क्या परिवर्तन दिखाई दिए? धूप बत्ती जलने पर कुछ नए पदार्थ बनाती है। यह कुछ राख तथा गैस के रूप में है। हम इन गैसों को देखें तो नहीं, देख तो नहीं सकते, परंतु परंतु इनकी मन भावन सुगंध के कारण उन्हें महसूस कर सकते हैं। जब भैया अगरबत्ती जलाते हैं तो भाई इनमें क्या होता है, धूप बत्ती अगरबत्ती बोलते हैं उसको, तो है ना, राख या गैस के रूप में ना उत्पन्न होती है। और जो इसके हम ऐसा तो नहीं है कि भाई इन गैसों को देख सकते हैं क्या आपने? नहीं देख सकते, सिर्फ इसको महसूस कर सकते हैं खुशबू लेके, ठीक है ना। क्या इन परिवर्तनों को उत्क्रमित किया जा सकता है? अब भाई जली हुई मोमबत्ती को वापस वैसे बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते, है ना। इसी प्रकार माचिस की तीली में क्या परिवर्तन होता है जिसे मोमबत्ती को जलाने में उपयोग किया गया था। अभी तक हमने परिवर्तनों को नियत पदार्थों तथा उनके पदार्थ पर देखा है, नियत वस्तुओं या उनके पदार्थ पर देखा। जब दो पदार्थ एक मिश्रण के रूप में हो तब उन तब होने वाले परिवर्तन किस प्रकार के होंगे? अध्याय चार में हमने नमक को जल में घोला था, घोला था नहीं घोला था? घोला था ना। क्या आपके अनुसार उस समय जल तथा नमक में कोई परिवर्तन हुआ था क्या? क्या इस परिवर्तन को उत्क्रमित करना संभव है? कक्षा पाँच के क्रिया अध्याय पाँच के क्रियाकलाप में हमने नमक के विलयन को गर्म करके नमक प्राप्त किया था, किया था नहीं? अब हमने क्या कर लिया था, पहले तो क्या कर लिया था, नमक को जल में घोल लिया था। नमक को जल में घोलने के बाद उसको जब जल को न, जो नमक वाला जो जल है उसको गर्म करेंगे तो उससे नमक और जल अलग कर सकते नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते। इस प्रकार क्या कह सकते हैं कि नमक को पानी में घोलने घोलने से हुए परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है? बिल्कुल। क्या किया जा सकता है? उत्क्रमित किया जा सकता है। भाई नमक को हमने किसमें घोला? जल में घोला। फिर उसके बाद इसको किसके ऊपर हमने क्या किया, इसको वापस इसको ने बोला कि भाई नमक और जल को घोल दिया, अब इसको वापस अलग करके बताओ, मतलब वापस नमक का नमक और पानी का पानी अलग करके बताओ हमें, तो वापस ऐसी की ऐसी अवस्था में इसको ला के बताओ। तो हम लोग क्या करेंगे इस कंडीशन में, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको गर्म करेंगे। गर्म करेंगे ना, तो गर्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, नमक का नमक अलग हो जाएगा और पानी पानी अलग हो सकता है, ठीक है ना, ये ऐसा हो सकता है। तो फिर नमक और पानी का जो घोल है वो कैसा है, उत्क्रमित है, ठीक है ना, कैसा है, उत्क्रमित है। पहेली ने पूछा कि क्या आपने दही को जमाते हुए देखा है? गुनगुने गर्म दूध में दही की थोड़ी सी मात्रा मिलाई जाती है। कितनी मात्रा मिलाई जाती है? ऐसा ही करता है कि भाई जो गुनगुना जो गर्म दूध होता है उसमें थोड़ा सा क्या मिलाया जाता है, दही मिलाया जाता है। और दूध को हिला हिलाकर कुछ घंटों के लिए एक गर्म स्थान पर आराम से क्या कर देते हैं, रख देते हैं, ठीक है ना। ऐसा ऐसा थोड़ी नहीं कि भाई गुनगुने दूध में दही डाला और उसको फ्रिज में रख दिया, नहीं फ्रिज में नहीं रखते हैं ना, गुनगुने दूध में थोड़ा सा दही डालते उसको हिलाकर कुछ घंटों के लिए गर्म स्थान पर रख देते हैं। और कुछ ही घंटों में दूध दही में क्या हो जाता है, परिवर्तित। दूध किसमें बदल जाता है, दही में बदल जाता है। क्या परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है? क्या ये जो भी जो परिवर्तन हुआ इसको उत्क्रमित किया जा सकता है क्या? आपने देखा कि पदार्थों को गर्म करने या किसी अन्य पदार्थ, अब देखो दूध से वापस दही बना, मतलब दूध दही से वापस दूध बना दोगे क्या, बनेगा क्या? नहीं बनेगा। तो ये क्या एक अनुत्क्रमित मतलब उत्क्रमित प्रक्रम नहीं है, ठीक है ना। हमने देखा कि पदार्थों को गर्म करके या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिश्रित करके उनमें कुछ परिवर्तन लाए जा सकते हैं। हमने यह भी देखा कि कुछ परिवर्तन उत्क्रमित किए जा सकते हैं जबकि कुछ अन्य को उत्क्रमित नहीं किया जा सकता। देखा था, नहीं देखा था? हमारे चारों ओर की वस्तुओं को परिवर्तित करने के लिए परिवर्तित करने की बहुत सी अन्य विधियाँ भी हो सकती है। संभव है कि इनमें से कुछ को उत्क्रमित किया जा सकता है। इस प्रकार इस प्रकार हमारे चारों ओर के परिवर्तनों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। परिवर्तन जिन्हें क्या किया जा सकता है, उत्क्रमित किया जा सकता है। परिवर्तन अब कितने प्रकार के दो। एक ऐसे परिवर्तन जिनको उत्क्रमित किया जा सकता है, मतलब वापस वैसे ही ढाला जा सकता है, वापस वैसे ही रूप में बदला जा सकता है। और एक ऐसे परिवर्तन जिनको उत्क्रमित नहीं किया जा सके, जिनको वापस वैसे ही रूप में नहीं परिवर्तित, जैसे दही को दूध में वापस बदल सकते हो क्या? नहीं। तो ठीक है ना, तो ऐसे परिवर्तन को क्या कहेंगे, जिनको जिन्हें उत्क्रमित नहीं किया जा सके। अपनी उच्च कक्षा में इन परिवर्तनों इन परिवर्तनों को करने की विधियों के बारे में और इसको वर्गीकृत करने के बारे में आप विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो भाई जो ये लेसन था इसके अंदर हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा था कि भाई जो भी परिवर्तन होते हैं हमारे आसपास वो कैसे होते हैं, उनको वापस वैसे ही रूप में ढाला जा सकता है, उसको नहीं डाला जा सकता। तो जिनको हमने वैसे ही रूप में उसको परिवर्तित कर सकते हैं उनको क्या बोलते हैं, उत्क्रमित परिवर्तन। और जिनको वापस वैसे रूप में परिवर्तित नहीं कर सकते उनको क्या बोलते हैं, जिनको उत्क्रमित नहीं कर सकते उन्हें अनुत्क्रमित, उत्क्रमित नहीं किए जा सकते, उसको अनुत्क्रमित बोलते हैं, ठीक है ना। साधारण लैंग्वेज में उसको क्या बोलते हैं, अनुत्क्रमित, जिसको वापस परिवर्तित नहीं किया जा सकता, ठीक है ना, अनुत्क्रमित, ठीक है ना। तो हमने दो प्रकार के परिवर्तन देखे, जिन्हें उत्क्रमित किया जा सके तथा परिवर्तन जिन्हें उत्क्रमित नहीं किया जा सके, ठीक है। अब जो हमारे आएंगे क्या आएंगे, क्वेश्चन आंसर आएंगे, ठीक है बच्चों, ये हमारे क्वेश्चन आंसर हैं, ठीक है। इन क्वेश्चन आंसर्स को अब हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी हमने जो लेसन पढ़ा वो कैसा लगा आपको? सब लोगों को अच्छा लगा होगा, अच्छा था लेसन पढ़ने में, मज़ा आया सबको पढ़ने में? हमारे चारों ओर के परिवर्तन हमने देख लिए, कैसे कैसे क्या क्या परिवर्तन होते हैं हमने अच्छे से देख लिया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, हम इन सारों के सारों के क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है, ठीक है बच्चों। तो आप है ना अब जो पहले वाला काम है वो अपनी कॉपी में कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है बच्चों। Okay, thank you so much बच्चों।